हलो फ्रेंड्स मैं ही मलता स्वागत करती हूं आपका माइफूद माइन में आज हम बनाने चा रहे हैं मुफली और गुड की चिक्की जिने बनाना बहुत इसी और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं तो फ्रेंड्स अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज यहांगे में नियौाँ सफ्क्राइब कीज़े दिया चलये बनाते हैं इसे बनाने के लिए मैंने यहां पर सबसे पहले लिया है गुडु हमें मैंने बोग कर लिया है और ऑट पल यहांपर मोमफली और एक कोणटोरी मैंनी अए ऑपर टोरी से कर लिए जिए तो अनों को इ हमें रोस्ट करना है जब तक कि मुमफली के जो छिकल है वो हट ना जाए मुमफली पर से चटक ना जाए जब तक हमें से रोस्ट करना है देखिए इसी तरह से हम इसको रोस्ट करेंगे लो फ्लेम पर मीडियम फ्लेम पर हमें से रोस्ट करना है यह देखिए इसको अच्छी तिल ऑप्शनल है इसमें भी धीमी धीमी से खुश्ब आने तक हमें रोस्ट करना है इसको जादर टाइम नहीं लगता है रोस्ट करने में बस थोड़ी धीमी से खुश्ब आनी चाहिए मुमफली हमारी थोड़ी ठंडी हो गई है और अब हम इसके चिकल को भी अलग कर लेते हैं विल्कुल यह देखिए इस तरह से एक कपड़ा लीजे उसमें मुमफली को रखिए और दबा कर अच्छी तरह से इसको रगड़ते हुए अब कपड़े में फटा फट इसको कर देंगे जादा टाइम नहीं लगेगा बहुत थोड़ी सी देर में मुमफली जो है वो टू पार्ट में भी डिवाइड हो जाएगी बीच में से उसके टुकड़े भी हो जाएगे और अच्छी तरह से इसको चारो तरफ से घुमा घुमा कर और फिर इसको छान लेना है यह देखिए कितने अच्छे से हमारी मुमफली का सारा च्च्कल हट चुका है कपड़े पर आ चुका है अब एक छलनी लेंगे और उसमें इसको इस तरह से डाल कर हम सब को छान लेंगे और जिन दानों पर अगर रह गया है वहाँ पर हम हाथ से मसल के भी हटा सकते हैं बहुत इसली और बहुत अच्छे से हट जाता है यह देखिए एक दो दानों में अगर रह गया है तो इसको इस तरह से छोटा लीजे और यह हमारे मुमफली के जो दाने हैं एकदम तैयार है यह देखिए सब का छिकल हट चुका है और अब हम इनको थोड़ा सा तोड लेते हैं तो आप इस तरह से कोई कटोरी लीजे और उससे इस तरह से इसको दबाते हुए इसको तू पाट्स में है जैसे भी आप तोड़ना चाहें आप तोड़ सकते हैं यह देखिए बुमफली भी हमाई टूट चुकी है अब हमें फिर से एक पैन लेना है उसमें एक चमच घी डाला और जो हमने गुड़ ले रखा था गुड़ को डाला अब अगर साबुत के गुड़ डालेंगे ना तो उसको मेल्ट होने में टाइम लगेगा जिसकी वज़ चलाते रहना है यह देखिए कितने अच्छे से हमारा गुड़ मेल्ट हो गया है जादा टाइम नहीं लगता है इसमें मुश्किल से आप 15 मिनट में चिक्की बनके हमारी तयार हो जाती है यह देखिए गुड़ मेल्ट हो चुका है सारा आप देख रहे हैं साइट पे बबल और गुड़ का कलर है वो भी जेंच होने लग गया है परफर्क्ट चिक्क के बनाने के लिए सबसे ज़ादा ज़रूरी है इसका गुड़ का अच्छी तरह से पकना यह देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है हम अब इसे चैक करेंगे एक बारी कि गुड़ हमारा ची तर जब तक हम इसको गैस को हमने बिल्कुल लो फ्लेम पर कर दिया है और इसको अच्छी तरह से इसी तरह से हम मिक्स कर दे रहते हैं अगर आराम से टूट रहा है और काफी जगा पर नहीं भी टूट रहा है तो मतलब हमें इसे कोई एक मिनट के लिए थोड़ा सा हम इसे अभी और पकाते हैं जब गुड़ बिल्कुल आराम से टूटने लग जाए ना तो समझे कि हमारा गुड़ एक दम तयार है मुमफली डालने के लिए यह देखें मैंने करीब इसको एक मिनट तक और भूना है और यह देखें किलर कितना अच्छा हो गया है इसका और अब हम इसमें डाल देते है हमारी मुमफली जो हमने मुमफली साफ करके रखे थी हमने वह मुमफली डाल दी है इसमें और इसको बहुत जल्दी जल्दी अच्छी तरह से हमको मिक्स करना है जादा टाइम नहीं लगाना है यह सेट होने लग जाता है वरना यह देखें इसको इसी तरह से मिक्स कर दीज तो प्रमस्काटे साटkorी बनातारन सकते है और इस थोड़ा साथ है इस एक राखा कहरा की झाले न छोन और प्रमस्केस कारे हूं ने भाया जो फिर में है वह कर शेयों खुड़री कि वह भिपसक है बना लें किसी तयों कि काटोरी बना लिए यह चोड़ान केता है जाना रभी में में мире में किक हुआए मेर देख़ा क्छों है और अप्ड़ी घची हवाँ तूरा करना देख़ा रहा, मी ठाल करण तो देख़ा है अब नहां कर दो और पुद्द मॉर्हाई हैंि इस फिर देख़ा बेल काना नहीं испड़ा है तिल खुष और झाके टूरे तो लेकाने काट पेला है शहीं कटटा हम में के एंदूनें अतर हें। करने इसे यो ठाख देंगे अतरों पुंपर गीए। एक धने के तरह से रख देंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे हो तो प्लीज इसे लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा बहुत एजली यह हट जाती है प्लेट से देखिए सारी मुफली हट चुकी है आपको यह रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंड करके जरूर बताइए यह देखिए हमारी मुझ इसको कज़क भी कहते हैं बहुत बनके एकदम तयार हो चुकी है बहुत टेस्टी है और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में तो आपको यह रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंड करके जरूर बहता है और फूट माइंस को सब्स्राइब करना बिल्कोवी मन ना भूले मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में